Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपसे चर्चा करने वाले हैं RPF ancillary constable का जो trade test चल रहा है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं रेसिपी, जिस रेसिपी से जो लोग स्टूडेंट्स हैं जो काफ़ी क्वालिफाइड हो चुके हैं तो उन्हीं की रेसिपी दोस्तों हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो उन्होंने हमने पूछा, जहाँ से उन्होंने सीखा वहीं से हमने आपके लिए वीडियो लेके आया है, ताकि आपको भी सीखने को मिले और समझने को मिले किस प्रकार आपको जो है trade test के समय आपको कौन सी रेसिपी का इस्तेमाल करना है। आप सभी को पता है, सभी को एक जैसा ही सामान मिलेगा, एक जैसा ही किचन मिलेगा, एक जितना ही समय मिलेगा, लेकिन क्या होता है कि रेसिपी सभी की अलग होती है। वो होती है आपकी खुद की, यानी कि आपकी पर्सनल होती है, यानी आप घर से क्या सीख कर आए हैं, आपके पास कितना नॉलेज है, वही रेसिपी आपको दिखाना। और पता है कि आपको भी कि खाना बनाने का सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ रोल होता है वो होता है आपकी रेसिपी, कि आप कौन सा स्टेप कब लेते हैं, किस प्रकार लेते हैं और कितने समय आपको कैसे कैसे जो इसकी तैयारी करनी है। तो हम सब कुछ बताने वाले इस वीडियो के अंदर, तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। आरपीएफ में जितने भी स्टूडेंट्स हैं ग्रुप सी वाले, आसनसोल हो चाहे वो हावड़ा सेंटर हो, दोनों ही सेंटरों के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप लोग स्पेशली देखिए और बाकी के सेंटर्स पे भी जिनका जिनका गया है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये रेसिपी सभी से पूछी जा रही है। RPF ancillary constable में आपने काफ़ी जो वीडियो देखा होगा, तो वहाँ पर लौकी की सब्जी के बारे में चर्चा हो रही थी। तो दोस्तों आज हम बताएंगे आपको कि लौकी की सब्जी कैसे बनानी है और कौन सी रेसिपी आपको इस्तेमाल करनी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बात करूँगा कि अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स्मार्ट नौकरी चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों RPF trade test से लेके जितना भी एक्सपीरियंस का वीडियो है यहाँ पर आपको पर डे मिल जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे जो है लौकी की स्वादिष्ट सब्जी बना के जो है इमेजेस दिखा दिया है आपको। अब एक नज़र डाल लेते हैं हम इसमें आपको क्या-क्या चाहिए और ये रेसिपी का नाम क्या है। जी हाँ दोस्तों, ये इंडियन रेसिपी है, आपको पता ही है लौकी सब्जी। और कितने लोगों के लिए चाहिए, यानी कि आपको एक से दो लोगों के लिए ही बनाना होगा दोस्तों। वहाँ पर आपको ऐसा नहीं कि बहुत चार से पाँच लोगों के लिए बनाना है, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो लोगों के लिए ही सब्जी बनानी रहती है वहाँ पर। तो आपको पंद्रह से बीस तीस मिनट का जो है समय लगता है इसमें, बट वहाँ पर आपको समय इतना ही मिलेगा, पंद्रह मिनट तक का समय दिया जाता है trade test में लौकी की सब्जी बनाने के लिए। तो आपको पंद्रह मिनट में कैसे बनाना है हम वही बनाएंगे। तो ये मील टाइप आपको पता है वेज सब्जी है, तो इसमें कोई बताने की ज़रूरत नहीं है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ जो है बात कर लेते हैं, वो क्या-क्या सामान आपको लगेगा जो वहाँ पर अवेलेबल है वो देख लीजिएगा, और नहीं है तो उसमें आप इसको नोट डाउन कर लीजिए कि कौन सी चीज़ जो है यहाँ पे मिस आउट हो रही है, जो वहाँ पे हमें नहीं मिल रही है, तो उसके हिसाब से आपको एडजस्ट करना होगा। लेकिन मैं आपको पहले बता दूँ कि क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। लौकी होनी चाहिए ढाई सौ ग्राम, दो प्याज के टुकड़े होने चाहिए आपको काटा हुआ, यानी कि आपका। उसके बाद एक छोटा चम्मच जीरा ले लीजिएगा, स्वाद नमक जो है हमेशा इसको, ये जो रोल है मेन नमक का ही होता है कि नमक जब अभी सब्जी का टेस्ट एग्जामिनर लेगा आपके तो कितना टेस्ट आएगा ये डिपेंड करता है आपके नमक पे। फीका हो गया नमक तो भी टेस्ट चला गया, और ज़्यादा हो गया तो तो बिल्कुल ही गया, यानी कि आपका सारा जो टेस्ट है वो नमक पे है। तो नमक डालने की जो प्रैक्टिस चालू दोस्तों अपने घर पे कीजिए, आपको कैसे अंदाज़ा लगाना होगा कि कितना सामान आप यूज़ कर रहे हैं, दो से जन की सब्जी बनाए तो कितना नमक लगता है। तो नमक पे आप जो स्पेशली जो है कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा, और ये स्वादानुसार होता है।
अब बात करें गरम मसाला, तो एक छोटा चम्मच लीजिए, उसे गरम मसाला लीजिए। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, यानी कि हल्दी भी ज़्यादा मत डाल दीजिएगा। हल्दी डालने से आपको पता है सब्जी का जो कलर होता है वो तो चेंज होता है, स्वाद में काफ़ी जो है अलग सा एक स्वाद आ जाता है, कड़वापन सब, क्योंकि हल्दी की मात्रा जब ज़्यादा हो जाती है तो उसका स्वाद ऐसा हो जाता है। अब बात करते हैं जीरा पाउडर, तो एक चम्मच जो है, एक चौथाई चम्मच, देखिए यहाँ पे एक चौथाई चम्मच और एक चम्मच में फ़र्क समझिएगा दोस्तों, एक चम्मच पूरा होता है और एक चौथाई उसका ये हिस्सा होता है। तो एक चौथाई चम्मच आपको जीरा पाउडर लेना होगा, एक चुटकी हींग डाल दीजिएगा, एक इंच अदरक, जी हाँ, उसको थोड़ा रश कर लीजिएगा, यानी खून कर डालिएगा। लहसुन डाल लीजिएगा उसमें चार से पाँच टुकड़े, एक टमाटर कटा काट के डालिएगा, चार हरी मिर्च, तेल जितना आप ज़रूरत के हिसाब से, अगर तेल का इस्तेमाल दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें भी मैं आपको फोकस करा दूं कि तेल का इस्तेमाल हमेशा कम कीजिएगा। कोई भी सब्ज़ी बनाइए, कोई भी रेसिपी हो, तेल का इस्तेमाल जितना कम करेंगे उतने आपकी सब्ज़ी जो है स्वादिष्ट बनेगी, साथ ही आपके जो एग्जामिनर है उस पर काफ़ी अच्छा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि तेल से जो है काफ़ी बीमारियां फैलती हैं, तेल से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, इसलिए तेल का इस्तेमाल जितना हो सके उतना कम कीजिएगा। तेल की बात करें तो पानी की आवश्यकता अनुसार आपको पानी डालना है जितनी ज़रूरत है। सजावट के लिए देखिए एक बड़ा चम्मच धनिया पत्ती ले लिए, उसके ऊपर डाल दीजिए। सजावट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको पता ही, मैंने काफ़ी वीडियोस में बताया है कि आपको जब सलाद काटने को दिया जाए या फिर कोई भी चीज़ रेसिपी या फिर कोई भी फूड जब आप बना के रिप्रेजेंट करते हैं, सामने वाले को देते हैं, तो उसे सजा के दीजिए। आपने देखा काफ़ी three star, four star, five star hotels के पिक्स देखे होंगे या फिर आपने विजिट किया होगा तो आपको पता होगा कि वेटर किस प्रकार जो है आपको खाना, वही खाना आप घर पे खाते हैं, बट ऐसा लगता है कि ये खाने में वो खाने में काफ़ी डिफरेंस है। और डिफरेंस सिर्फ ये होता है सजावट का। सजावट इतनी अच्छी तरह से करते हैं वो कि आप जो है इंप्रेस हो जाते हैं। तो सेम इसी प्रकार जो है आपका एग्जामिनर भी इंप्रेस हो जाएगा अगर आप अच्छी तरह से सजा कर देते हैं। अब आ जाते हैं विधि, जिस विधि का इस्तेमाल कर काफ़ी स्टूडेंट जो है सेलेक्ट हुए हैं उस विधि से बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, लौकी को छीलकर अच्छे से धो लीजिए और टुकड़ों में काट लीजिए। मैंने आपको बताया था स्क्वायर में काटना, तो आप उसी प्रकार जो है स्क्वायर में काट सकते हैं इस प्रकार, ताकि आपका जो है लौकी अच्छी तरह से पक जाए। उसके बाद क्या करना है, आपको मीडियम आंच लेना है, एक कूकर में तेल डाल के गर्म करिए। जब तेल गर्म हो जाए उसमें क्या कीजिए, आप हींग, जीरा, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक ये सब डाल के जो है थोड़ा उसे पकाइए, यानी कि उसके तड़का दीजिए और थोड़ा उसको लाल कीजिए। जब तक लाल ना हो जाए तब तक उसको तड़का लगाते रहिए। उसके बाद चार से पाँच मिनट तक इसे चलाने के बाद जब अच्छी तरह से वो भून जाए, यानी कि जब वो लाल हो जाए, जब आपका कलर जो होता है ब्राउन हो जाता है, जब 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 से लगता लगता है कि हाँ ये पूरी तरह से अब भून चुका है, उसके बाद क्या करते हैं, आपको इसमें लौकी, टमाटर, नमक और जितने बाकी के मसाले मैंने आपको बताया रेसिपी में, वो सभी तड़का अच्छी तरह से हिलाकर उसमें डाल दीजिए। यानी कि आप कंटिन्यू एक बार एक पे एक स्टेप डाल सकते हैं। जैसे कूकर में आपने रखा है तो टमाटर डालिए, फिर नमक डालिए, फिर लौकी डालिए, इस प्रकार जो है। और नमक दोस्तों मैं कहूँगा कि आप लास्ट में डालिए, क्योंकि आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कूकर में या फिर आपका जो भी बर्तन आप इस्तेमाल कर रहे हैं उस समय कढ़ाई हो, तो जितना भी सामान डाल चुके हैं, पानी, लौकी, आपका सब डालने के बाद, उसके बाद नमक डालेंगे तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि हाँ इतना सामान हो चुका है इसके अंदर, कितना नमक मैं इसमें डाल सकता हूँ। नमक अगर आप पहले डाल देंगे तो आपको अंदाज़ा ही नहीं रहेगा, अंदाज़ा अगर गलत हो जाएगा तो आपका जो है सब्जी ख़राब हो जाएगा दोस्तों। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना कि नमक आपको सबसे लास्ट में डालना है। एक दो मिनट तक ऐसे ही पकाया, फिर थोड़ा सा पानी डालकर जो है कूकर का ढक्कन बंद कर दीजिए, या फिर जो इसमें आप कढ़ाई में बनाए तो उस पर एक पतीला चढ़ा दीजिए और सीटी आने के बाद आँच बंद कर दे या सब्जी को ठंडा होने दे, या फिर आपको पंद्रह से दस मिनट का समय लीजिए। उसके बाद जब वो उबलने लगता है, जब आपको लगता है कि हाँ वो पक गया है, एक बार चला के देख लीजिएगा। कलछू वगैरह जो भी आपको चम्मच वगैरह दिया जाता है उससे आप उसको टच करके अच्छे से देखिए, अगर वो गल गया हो तो आप उसके बाद सब्जी जो है बंद कर दीजिए। तो इस प्रकार दोस्तों आपकी जो है लौकी की सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। और लौकी की सब्ज़ी जब तैयार हो जाएगी दोस्तों तो इस प्रकार कुछ जो है आप एक प्लेट में एक लीजिए, आपको जैसे मिले। देखिए इससे किस प्रकार इस पर देखिए धनिया का पत्ता डाला गया है। इस प्रकार आप अच्छे से सजा के जो है सामने वाले constable को या आपका एग्जामिनर जिसे हम जो भी कहते हैं, तो आप उसे प्रेजेंट कीजिए। देखिए आप जो है हंड्रेड एंड वन परसेंट आप पास हो जाएंगे। तो दोस्तों यही रेसिपी आपको अपनानी है, तो इस रेसिपी को आप अच्छी तरह से लिख लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके धीरे धीरे, और आप सारी रेसिपी लिख सके। उसके बाद यही रेसिपी आप घर पे ट्राई कीजिए और सेम इसी प्रकार अगर आप R P F ancillary test में भी करेंगे तो ज़रूर दोस्तों आप पास होंगे, क्योंकि हमारे जो कपूरथला और दिल्ली के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने कुछ इसी प्रकार की जो है रेसिपी अपनाई थी और हमारी एक स्टूडेंट की ये रेसिपी है तो जो उन्होंने सीखी थी गूगल से, तो वही हम आपको बता रहे हैं ताकि आपके लिए भी बेनिफिट हो जाए दोस्तों। तो दोस्तों हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ, और मिलेंगे हम दोस्तों आपको एक नई रेसिपी के साथ। और हम रेसिपी जो है ढूंढ कर आपके लिए ला रहे हैं जो जब से बेस्ट होती है, जो सबसे आसान होती है, ताकि आपको कम समय में अच्छा खाना अगर आपका बनता है तो ही जाके आप R P F ancillary test में पास होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।